और आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि जो यूट्यूबर्स बहुत ज़्यादा जो गलती करते, जो मिस्टेक करते हैं, ठीक है, बहुत बहुत छोटी सी मिस्टेक होती है लेकिन उसका जो रिटर्न होता है ना वो बहुत ज़्यादा हो जाता है। सबसे बड़ी गलती आप लोग क्या करते हैं, आप लोग वीडियो बहुत अच्छा बनाते हैं, कंटेंट बहुत अच्छा लेकर के आते हैं, लेकिन एक सिली मिस्टेक करके अपने वीडियो को आप रैंक करने से पीछे छोड़ देते हैं। वो मिस्टेक क्या करते हैं आप आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। तो ये वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए हम देखते हैं। बात ऐसी है कि जब आप यूट्यूब पर कंटेंट क्रिएट कर लेते हो, वीडियोस को एडिट कर लेते हो, तब उसमें आता है thumbnail बनाना, ठीक है। क्योंकि जब आप यूट्यूब पर वीडियोस को स्वाइप अप करते हो, किसी भी यूट्यूब चैनल पर आप जाते हो, जब वीडियोस को आप स्वाइप अप करते हो तो वहाँ पे सबसे पहले आपको thumbnail ही मिलता है। तो जितना अट्रैक्टिव आपका thumbnail रहेगा उतनी ज़्यादा क्लिक बिट आपके उसमें होंगी, उतना ज़्यादा सीटीआर आपके उसमें बढ़ेगा, उतना ज़्यादा लोग आके उस चैनल को, उस वीडियो पर क्लिक करेंगे और जितना ज़्यादा क्लिक करेंगे उतना ज़्यादा आपके वीडियोस वायरल होने के चांसेस रहेंगे। तो आप लोग गलती क्या करते हैं कि अपने thumbnail को ना बहुत कम एमबी का सेव करते हैं, बहुत कम एमबी का बनाते हैं। अधिकतर यूट्यूबर्स जो होते हैं वो अपने thumbnail को जैसे कि मोबाइल फ़ोन से बनाते हैं, आईफोन से बनाते हैं, टैबलेट से बनाते हैं, ठीक है, और लैपटॉप से बनाते हैं, तो बहुत ही कम एमबी, मतलब बिल्कुल ना के बराबर एमबी का बनाते हैं, एक या दो एमबी का मुश्किल से। और जब मैं आपको YouTube का कोर्स दे रहा था, जब मैं आपको बताया था 20-22 मिनट का वो वीडियो, वो वीडियो को आप लोग ज़रूर देखिएगा, ठीक है, आई बटन पर आपको लिंक वगैरह मिल जाएगा। तो वहाँ पे मैं आपको बताया था कि जो आप thumbnail बनाते हैं वो या तो फिर कैनवा से बनाते हैं या फिर पिक्सल लैब से बनाते हैं, ठीक है। तो कैनवा और पिक्सल लैब से आप thumbnail तो बहुत अट्रैक्टिव बना लेते हैं, जब उसको आप सेव करते हैं ना तब सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है। तब आप उसको सही तरीके से सेव नहीं करते हैं, जिसके कारण से जब वो लोगों के पास सर्च में जाता है तो उसका thumbnail बहुत ब्लर दिखता है, बहुत भद्दा दिखता है, जिसके कारण से लोग उस पर क्लिक नहीं करते हैं और आपका वीडियोस रैंक नहीं करता है। तो आपको कैसे सेव करना है, तो देखिए अधिकतर यूट्यूबर जो पिक्सल लैब से thumbnail बनाते हैं, जब वो सेव करते हैं तो वो जा करके सीधे अल्ट्रा मोड में सेव कर देते हैं, ठीक है। वो जाते हैं अपने thumbnail पर और सीधे अल्ट्रा मोड पर सेव कर देते हैं, अल्ट्रा जो मतलब सबसे ज़्यादा अच्छा वाला thumbnail पर वो सीधे जा करके सेव करते हैं। लेकिन आपको अल्ट्रा मोड पर बिल्कुल भी सेव नहीं करना है। आपको करना क्या है, आपको जब वहाँ पे सेव करते हैं तो वहाँ पे आपको एक फॉर्मेट का ऑप्शन दिखेगा। किस चीज़ का? फॉर्मेट का ऑप्शन दिखेगा। तो वहाँ पे फॉर्मेट के ऑप्शन में आपका कस्टम लिखा होगा, लेकिन वहाँ पे आपको पीएनजी करना है। क्या करना है? फॉर्मेट के ऑप्शन पे पीएनजी करना है और यहाँ पे जो लिख रखा है डिमेंशन, ठीक है, इसको आपको कस्टम कर देना है। इसको अल्ट्रा वगैरह कुछ भी नहीं करना है, इसको सिंपल से कस्टम करके रखना है। सेकंड ऑप्शन इसको कस्टम रखना है। इसके बाद इसका जो वाइड होगा और इसका हाइट होगा वो आपको इसमें लिखना है, वाइड में लिखना है छिहत्तर अस्सी, सेवन सिक्स एट जीरो लिखना है, और जो हाइट है उसके अंदर लिखना है फोर थ्री टू जीरो, ठीक है। इतना करना है। इतने करने के बाद जब आप इसको सेव द गैलरी पर क्लिक करेंगे, सेव टू गैलरी पर इस इमेज को क्लिक करेंगे, तो ये गैलरी पर जब इमेज सेव होगी थोड़ा सा वक्त लेगी, थोड़ा सा समय लेगी, और ये इमेज ना मुश्किल से पाँच से दस एम बी के बीच की इमेज होगी। और दस से या दस से बीस एम, मतलब पाँच से दस एम बी की जो ये इमेज है ना, इसके पिक्सल्स बहुत मतलब बिल्कुल एग्जैक्ट होंगे। और आपके वीडियो फिर जब किसी के सर्च बॉक्स में जाएगा, सजेशन में जाएगा, तो वहाँ पे thumbnail आपका बिल्कुल क्लियर दिखेगा, जिसके कारण से आपके वीडियोस के वायरल होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहेंगे, ठीक है। तो मैं फाइनली आपको यही बताना चाहता हूँ कि आप पीएनजी पर सेव करिए और बहुत अच्छे तरीके से इसको seven sixty, sixty, seventy six eighty और थर्टी फोर ट्वेंटी पी पे इसको सेव करिएगा, ठीक है। आपका thumbnail बहुत अच्छा रहेगा और आपके वीडियोस रैंक करेंगे। तो फाइनली आज का वीडियो यहीं तक, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए wish you all the best, thank you.